तुम रूठी रहो मैं मनाता रहूं, इन अदाओं पे ही तो प्यार आता है। यह रूठने और मनाने का सिलसिला जो है वह जदयू और भाजपा में लगातार चल रहा है और ऐसा लग रहा है कि शायद नीतीश कुमार के रूठने का जो रवैया है उस पर अब भाजपा को प्यार आने लगा है। तभी तो भाजपा बार-बार नीतीश कुमार को मनाने में कामयाब हो जाती है। अब देख लीजिए कि राज्यसभा की दो सीटों पर चुनाव होना है और इसको लेकर जदयू और भाजपा में आपसी खींचातान थी। एक सीट तो भाजपा की तरफ से पहले क्लियर कर दी गई थी, लेकिन जो दूसरी सीट है उसको लेकर चर्चा का बाजार गर्म था। इस बात की चर्चा थी कि जदयू के तरफ से मनीष वर्मा के लिए नीतीश कुमार यह सीट चाहते हैं, लेकिन वहीं भाजपा जो है इस सीट को अपने पास रखना चाहती थी। नीतीश कुमार लाख कोशिश किए, लेकिन आखिरकार भाजपा ने नीतीश कुमार को मना लिया और अब खबरें आ रही है कि यह सीट भाजपा के पास ही जाएगी। तो पूरा मुद्दा क्या है, आइए हमारे खास तो चुनावी चौसर में बातचीत करते हैं और बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है senior journalist Saroj Singh ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत धन्यवाद।
सर, ये रूठने मनाने का सिलसिला जो है क्या राज्यसभा चुनाव के लिए अब खत्म हो चुका है?
देखिए, पिछले 48 घंटे से ये रूठने मनाने का सिलसिला चल रहा था। बहुत स्थिति इस तरह की हो गई कि लगा कि अब मामला बिगड़ गया। जनता दल यूनाइटेड भी अड़ी हुई थी, भाजपा भी अड़ी हुई थी कि नहीं, आप अगर राज्यसभा की दो सीट लेंगे हम विधान परिषद देंगे, एकमात्र बीजेपी का कहना था। और नीतीश कुमार का कहना था कि नहीं, एक राज्यसभा की सीट और एक विधान परिषद की सीट हमको चाहिए चाहिए। कैंडिडेट का आप नाम ले ही रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा के नाम पर तो आम सहमति थी, मनीष वर्मा इनके तरफ से थे और जो चर्चा है वो राजकुमार सिंह बीजेपी के तरफ से कैंडिडेट हो सकते थे, इसी पर मंथन चल रहा था। लेकिन आपने जो कही, आपकी खबर के अनुसार एक समझौता हुआ है दोनों पार्टियों के बीच में। वो समझौता यही है कि जो राज्यसभा की दो सीटें हैं वो भाजपा कोटे से जाएगी, मतलब जो उपेंद्र कुशवाहा भी जा रहे हैं तो उसको भाजपा कोटा ही माना जाएगा, क्योंकि उसका ऐलान सम्राट चौधरी ने किया था। और दूसरी जो सीट है उस पर भाजपा अपना प्रत्याशी देगी और सुनील सिंह के जो खाली सीट हुई है उस पर जनता दल यूनाइटेड का प्रत्याशी होगा। ये समझौता जनता दल यूनाइटेड और बीजेपी के बीच हो चुका है, जो हमारे सोर्स हैं और जो आप बोल रहे हैं रूठने मनाने का सिलसिला फिलहाल इस चुनाव के लिए लगता है कि ख़त्म हो चुका है।
सर, लेकिन नीतीश कुमार के बहुत करीबी माने जाते हैं मनीष वर्मा और इसको लेकर वो चाहते थे कि कहीं ना कहीं वो अपने कैंडिडेट को दिल्ली पहुंचाए, तो फिर इतनी आसानी से कैसे माने?
देखिए, दो तरह की बात हुई। जैसे पटना में जब बात बिगड़ गई तो बात दिल्ली दरबार तक गई, दिल्ली में भी मंथन हुआ। फार्मूला क्या निकला आत्मजा जी? फार्मूला यही निकला कि दिल्ली में राज्यसभा में अभी बीजेपी को ज़रूरत है लोगों की, आप जो है दिल्ली की सियासत करने दीजिए, बिहार के सियासत में आपको फ्री हैंड है और वो है भी।
भाजपा ने पहले दिन से नीतीश कुमार को फ्री हैंड बिहार में दिया हुआ है, चाहे वो मंत्रिमंडल विस्तार हो या फिर खुद मुख्यमंत्री उनको बनना है या जो भी फैसले नीतीश कुमार ले रहे हैं, उसमें भाजपा की तरफ से कहीं कोई if but किंतु परंतु नहीं लगाया जाता है। तो फ्री हैंड एक तरह से नीतीश कुमार को था। अब जैसे सम्राट चौधरी वाले के मामले को ले लीजिए, सम्राट चौधरी के बारे में कहा जाता था कि नीतीश कुमार पसंद नहीं करते हैं, मुरेठा बांधे हुए हैं, मुरेठा खुल गया, भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष बदल गया। तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार की सारी बातों को भाजपा मान रही थी। तो बीजेपी का यही कहना था कि आप स्टेट पर अपने हिसाब से फ्री हैंड है, आप फैसला लीजिए, विधान परिषद की जो सीट है वो उस पर आप अपने कैंडिडेट दीजिए, लेकिन चूंकि दिल्ली की राजनीति है इसमें बीजेपी को दोनों सीट दीजिए, बीजेपी को लोग जाएंगे तो नरेंद्र मोदी का हाथ वहाँ पे मजबूत होगा।
सर, बीजेपी की तरफ से भी बहुत सारे नामों की चर्चा चल रही थी कि दूसरा कैंडिडेट भेजा जाएगा, उसमें शहनवाज हुसैन का भी नाम था, राजकुमार सिंह का भी नाम था, तो क्या लगता है कि इन दोनों में से किसके नाम पे सहमति बन रही है?
देखिए, एक चीज़ समझिए राजनीतिक घटनाक्रम को आत्मजा जी, एक नाम चला था राजकुमार सिंह का डिप्टी सीएम को लेकर कि उनको डिप्टी सीएम बनाया जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं से उस नाम पर लगता है कि नीतीश कुमार की सहमति नहीं है। अब जो फार्मूला निकला है कि विधान परिषद की सीट JDU को जाएगी, इसका मतलब है कि राजकुमार सिंह बिहार के सियासत से बाहर हो रहे हैं, क्योंकि बीजेपी को सीट मिली नहीं यहाँ की। अगर वैसा कुछ होता कि उनको डिप्टी सीएम बना ही देना है तो स्वाभाविक है कि विधान परिषद की सीट भाजपा लेती, उनको फिर विधान परिषद वाले से वो मंत्री हो जाते, डिप्टी सीएम हो जाते। तो वो कहानी हमको लगता है कि वो कहानी ठंडी पड़ गई और राजकुमार सिंह को फिर दिल्ली के सियासत में ले जाने के लिए ही राज्यसभा की ये सीट मांगी गई है। और बिहार में जो परिषद वाली सीट है वो जनता दल यूनाइटेड मनीष वर्मा को दे सकता है, ऐसा सुनने में आ रहा है, ऐसी चर्चा है।
सर, अगर राजकुमार सिंह को दिल्ली भेजा जाता है भाजपा की तरफ से, तो आखिर किस समीकरण के आधार पर उनको भाजपा दिल्ली भेज रही है, क्या फायदा है इसमें भाजपा का?
देखिए, फायदा तो बहुत बड़ा फायदा है। जो राजपूत समाज से कोई मंत्री केंद्र सरकार में नहीं बना, उसका गुस्सा राजपूत बिरादरी में है। तो लगता है लोगों को, राजपूत समाज को, कि आर के सिंह अगर जाएंगे तो नरेंद्र मोदी इनको मंत्री बनाएंगे, क्योंकि पहला जो इनका कार्यकाल रहा है वो लाजवाब कार्यकाल रहा है। एनर्जी मंत्री के रूप में बहुत ज़बरदस्त काम उन्होंने किया। चुनाव हार गए बात अलग है, लेकिन काम उन्होंने बड़ा अच्छा किया। उनके क्षेत्र में आप जाएंगे तो लोग कहेंगे आर सिंह आर के सिंह ने बहुत बढ़िया काम किया है और सही में बिजली के क्षेत्र में देश में बहुत बेहतर काम हुआ है। तो इस समाज को लगता है कि राजकुमार सिंह वहाँ पर मंत्री बन सकते हैं। जैसे फेरबदल जब भी होगा, देखिए उपेंद्र कुशवाहा को भी मंत्री बनाना है तो फेरबदल तो होगा, तो हो सकता है उस फेरबदल में उपेंद्र कुशवाहा और राजकुमार सिंह दोनों मंत्री बन जाए। तो ये कहानी राजकुमार सिंह की है। और चूँकि विधान परिषद वाली जो बात कही आपने मनीष वर्मा को लेकर कि देखिए चर्चा बिहार में क्या होती है कि नीतीश कुमार को अपना उत्तराधिकारी लाना है, तो नीतीश कुमार को अपना उत्तराधिकारी लाना है तो उसको तो बिहार में रखना पड़ेगा। मनीष वर्मा पर जितना उन्होंने भरोसा किया, पार्टी के बड़े पदों पर उनको रखा है, तो स्वाभाविक है अगर उत्तराधिकारी है तो उनको बिहार के सियासत को समझना है तो काउंसिल में वो जाएंगे, तो उसके लिए वो सीट नीतीश कुमार ने समझौता किया मनीष वर्मा के लिए कि भाई ठीक है, विधान परिषद की सीट हम रखते हैं और जो राज्यसभा की दोनों सीट है आप ले जाइए, फिर डिप्टी सीएम वाला भी कोई चक्कर नहीं रह जाएगा, फिर आर के सिंह तो फिर दिल्ली चले जाएंगे। तो बहुत सारी चीज़ों को इस समझौते में जो है, ये जो मैंने कहा ना कि 48 घंटे ये जो रूठने मनाने वाला मामला था, इन्हीं सब चीज़ों पर मंथन हुआ और अल्टीमेटली एक फैसला हुआ, दो सीट भाजपा को और परिषद वाली सीट जनता दल यूनाइटेड को।
सर, चूंकि अब भाजपा की तरफ से दो लोगों का नाम लगभग तय हो गया है, एक राजपूत जाति से आते हैं, दूसरे कुशवाहा जाति से आते हैं, और हाल ही में अब चुनाव भी होने वाला है 2025 में बिहार में, तो क्या लगता है इसका असर विधानसभा चुनाव पे पड़ने, पड़ने वाला है?
देखिए, भाजपा अब जो भी काम कर रही है बिहार में, वो काम विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र ही किया जा रहा है। अगर राजपूत समाज को मैसेज देने की बात हो रही है, इसीलिए तो राजकुमार सिंह को भेजा जा रहा है। लवकुश समीकरण को मजबूत करना है। वो सम्राट चौधरी को हटाया गया प्रदेश के अध्यक्ष पद के पद से, कुशवाहा वोटरों में नाराजगी ना हो, इसीलिए तो उपेंद्र कुशवाहा को भेजा जा रहा है कि कुशवाहा समाज ऐसा ना समझे कि उनके साथ कुछ जाति हो रही है। तो जो भी स्टेप बीजेपी ले रही है वो 25 के चुनाव के मद्देनज़र ही लिया जा रहा है, जो आपका सवाल है। और अभी बहुत सारे फेरबदल बीजेपी में होने हैं। आप देखिए, जिला अध्यक्ष जो है, जिला अध्यक्ष भी बदले जाने वाले हैं बीजेपी में। लगभग जो हमारी खबर है, दो दर्जन जिला अध्यक्षों को बदला जा रहा है बिहार में। तो पूरी पार्टी की ओवरऑलिंग जो हो रही है वो चुनाव के मद्देनज़र ही हो रही है। और भाजपा में जो संगठन के स्तर पर बड़े फेरबदल की तैयारी है। राज्यसभा का चुनाव हो जाने दीजिए, अभी भाजपा के दो दर्जन से ज़्यादा जिलाध्यक्ष बदले जाने वाले हैं।
सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी, बहुत धन्यवाद।
तो देखिए, ये रूठने मनाने का जो सिलसिला है जदयू और भाजपा के बीच, अब यह कह सकते हैं कि राज्यसभा चुनाव के लिए तो फिलहाल खत्म हो चुका है और सहमति बन गई है कि राज्यसभा के लिए एनडीए से किसे भेजना है। तो आपको बता दें कि भाजपा की तरफ से दोनों कैंडिडेट राज्यसभा जाएंगे, जिसमें एक नाम तो पूरी तरह से कंफर्म है उपेंद्र कुशवाहा का, और दूसरा आर के सिंह का नाम सामने आ रहा है, उन्हें राज्यसभा भाजपा भेज सकती है। वहीं जदयू को मनाने के लिए भाजपा ने पहले ही कह दिया है कि विधान परिषद में आप जिसे चाहे उसे भेज सकते हैं, और मनीष वर्मा के नाम की जो चर्चा थी, तो ऐसे में मनीष वर्मा विधान परिषद में जा सकते हैं। तो फिलहाल यही सहमति बन पाई है। अब आगे देखिए क्या कुछ होता है, लेकिन जिस तरह से नामों का चयन हुआ है, आपको क्या लगता है कि इसका बिहार और देश की राजनीति पे क्या असर पड़ेगा? कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं, वीडियो को शेयर करें और आगे की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें Capital TV Bihar. धन्यवाद।